हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम बनाने वाले हैं Stuffed Dates और ये रेसिपी जो है ये दिवाली के लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। ये रेसिपी आप बनाइए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को गिफ्ट कीजिए और ख़ुद भी इसे इंजॉय कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया मैंने। यहाँ पे हमें लगेंगे dates. तो यहाँ पे करीबन मैंने 20 dates लिए हैं। इसे हम अच्छी तरीके से डी सीड्स कर देंगे, यानी कि इसका जो सीड है, जो अंदर की बीज होती है, वो हम निकाल देंगे और इन्हें साफ़ कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो यहाँ हम सारे dates को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे और इनकी बीज निकाल देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने उसे साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने थोड़े से आलमंड्स, जो बादाम होते हैं, उन्हें भिगो के रख दिया है और उनका छिलका निकाल लिया है। एक दूसरे बॉल में हम बनाएँगे एक स्टफिंग, जिसके लिए मैंने लिया है दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, एक चम्मच तिल और दो चम्मच मैंने लिए दो चम्मच मैंने लिए हैं दरदरी कुटी हुई मूंगफली। और यहाँ पे मैंने हनी से उसे अच्छी तरीके से कर दिया है कंबाइन। और ये देखिए हमारी स्टफिंग बनके रेडी हो चुकी है। यहाँ हमें लगेगा न्यूटेला, यहाँ हम लेंगे और एक फ्लेवर जो है बिस्कॉफ फ्लेवर। तो इसे हम अच्छी तरीके से एक पाइपिंग बैग में डाल देंगे। मैंने यहाँ पे बटर पेपर से पाइपिंग बैग बनाई है, आप चाहो तो प्लास्टिक वाले पाइपिंग बैग्स का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो ये देखिए ये हमारी फिलिंग यहाँ पे रेडी हो चुकी है पाइपिंग बैग में डाल के। ये जो मैंने बिस्कॉफ फ्लेवर लिया है ये थोड़ा क्रंची वाला फ्लेवर है। इसमें दो तरह के होते हैं, एक क्रीमी होता है, एक क्रंची होता है। मैंने क्रंची का इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए सारा कुछ यहाँ पे रेडी है। तो चलिए फटाफट इन्हें स्टफिंग कर देते हैं। तो पहले हम सबसे पहले इन्हें बादाम से भर देंगे, आलमंड स्टफ करेंगे यहाँ पे। आप चाहो तो पिस्ताचू या पाइन नट्स, कोई और नट्स का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब यहाँ देखिए, यहाँ हम इसमें डालेंगे न्यूटेला। तो ये देखिए यहाँ पे हमने न्यूटेला स्टफ कर दिया है इसमें। अब बाकी के इसमें हम डालेंगे बिस्कॉफ फ्लेवर। तो ये देखिए सारों को अच्छी तरीके से हम कर देंगे स्टफिंग। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो बाकी के बचे हुए हैं उनमें हम कोकोनट की जो स्टफिंग बनाई थी वो स्टफ कर देंगे और अच्छी तरीके से इसे प्रेस कर देंगे।
ये जो स्टफिंग हमने बनाई है, ये बहुत ही ज़्यादा नटी और बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि इसमें हमने पीनट्स डाले हैं और सेसमी सीड्स डाले हैं। अब हमें क्या करना है, ये वाइट chocolate को अच्छी तरीके से मेल्ट कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पे वाइट chocolate हमारा अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। तो चलिए करते हैं हमें कोटिंग। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है जो कोकोनट स्टफिंग के साथ जो chocolate थी उसे मैंने ले लिया है, उसे हम कर देते हैं कोट। अब ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको कौन सा chocolate लेना है। आप चाहो तो मिल्क chocolate या डार्क chocolate के साथ भी कर सकते हो। तो ये देखिए, अच्छी तरीके से हम इसे कोट कर लेंगे। और जो भी इसका एक्सेस chocolate होता है वो हम इसे टैप करके निकाल देंगे, यानी कि देखिए कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर हम ये जब गीला होता है chocolate, सूखने से पहले हम उस पर थोड़ा सा मूंगफली का पाउडर डाल देंगे। अब ये देखिए, यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, उसे आधा ही डिप कर रही हूँ मैं, पूरा नहीं डिप कर रही हूँ। ये जो बिस्कॉफ फ्लेवर था ना, उसको हम डिप कर रहे हैं। आप चाहो तो पूरा कर सकते हो, बट पूरा नहीं कर रही हूँ मैं मैं सिर्फ हाफ डिप कर रही हूँ उसे, जहाँ से हमने स्टफिंग की थी वो बाजू डिप की है मैंने। और इसमें हम डालने वाले हैं थोड़ा सा क्रश बिस्कॉफ। आप चाहो तो कोई और बिस्किट भी डाल सकते हो। तो ये देखिए, तो यहाँ पे हल्का हल्का सा हम इस पे लगा देंगे बिस्किट। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब हम इसी में क्या करेंगे ना, डार्क chocolate डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसे मेल्ट कर लेंगे। और ये जो हमारा नटेला फ्लेवर का chocolate था उसे हम अच्छी तरीके से इसमें कोट कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने एक्सेस chocolate जो था ऊपर का वो मैंने निकाल दिया है। अब एक बटर पेपर पे इसे रख दूंगी। बिल्कुल इसी तरीके से हम अपने सारे चॉकलेट्स कर लेंगे। ये देखिए, अब यहाँ ये बात याद रखिए कि आप चाहो तो इस पे हेज़ल नट भी रख सकते हो गार्निशिंग के लिए, या कोई दूसरे नट्स का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब ये देखिए, ये आलमंड वाला है, इसे भी हम अच्छे तरीके से कोट कर लेंगे।
ये दिवाली के लिए बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट रेसिपी है और आप ये रेसिपी अपने घर पे ट्राई कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली को गिफ्ट कीजिए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलिए ताकि आने वाले रेसिपीज़ की अपडेट आपको मिलते रहे। तो जो नटेला chocolate था, जो डेट हमने स्टफिंग की थी नटेला के साथ में, उस पर ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं नटेला की पाइपिंग कर रही हूँ। इसी के ऊपर आप हेज़लनट रख सकते हो। मैं यहाँ पे बिल्कुल इसे ऐसे ही रखने वाली हूँ। और ये जो आलमंड वाला था उस पर मैंने आलमंड के बारीक बारीक कट करके उसे एज अ गार्निश यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ हमारे स्टफ डेट बन के रेडी हो चुके हैं। परफेक्टली ये festive है और आपको बहुत अच्छे लगेंगे। आप ये ज़रूर अपने घर पे ट्राई कीजिए और हमें कमेंट में बताइए कैसा लगा आपको। तो ये देखिए इसके अंदर का टेक्सचर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये कितना अच्छा और कितना यमी लग रहा है। प्लीज़ ये रेसिपी अपने घर पे ट्राई कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे, तब तक के लिए बाय बाय।